Hello friends and welcome back to my channel Bengali family in UAE, जहां मैं बात करती हूं यूएई और ट्रैवल से रिलेटेड छोटी बड़ी खबरों की। तो दोस्तों, अगर आप लोग यूएई में कहीं भी रह रहे हैं तो आपको पता है बहुत सारे लकी ड्रॉज यहाँ पे होते हैं। तो जो भी लिंक आपको वहाँ पे आता है, आपको उसके साथ क्या करना है, कॉल्स आते हैं, क्या करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये मेरा कल का एक्सपीरियंस है जो मैं आज इस वीडियो के थ्रू आप सबके साथ शेयर करना चाहती हूँ। आप सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो को एंड तक के देखिएगा ताकि पूरा अपडेट आप सबको पता चल सके। तो दोस्तों, मैसेंजर के अंदर कल मुझे दो मैसेजेस आए, लगातार दो मैसेज आए, एक दुबई टुडे और एक है यूएई नाउ टू। ये मेरे हाथ में अभी भी मैसेज है, अगर आपको दिख रहा होगा, ये दो मैसेज है। तो इसमें क्या लिखा है कि good evening, I am Sara, I work in office of Bin Rashid and the reporting office inform me that you have been selected for receive 25,000 dirhams. We only need to register your phone number by clicking on the link below so that we can contact you. Same वही चीज़ लिखा हुआ है दूसरे मैसेज में, लेकिन मैसेज जो राइटर का नाम है वो एक है यूएई नाउ टू और एक है दुबई टुडे। ठीक है, एकदम फ्लैग वगैरह सारी चीज़ें यूएई की लगी हुई हैं। ऐसे लग रहा है कि एकदम यूएई का कोई ऑफिशियल या गवर्नमेंट बॉडी जैसे होता है, लकी ड्रॉज वाले जो भी यहाँ पे होते हैं उसके टाइप का ही पूरा इन्होंने प्रोफाइल वगैरह सारी चीज़ें बनाई हुई हैं। लेकिन मैं यहाँ पे बता दूं, और ये मैक्सिमम लोगों से, मैंने बहुत लोगों से पूछा, बहुत लोग, लोगों ने मुझे खुद भी बताया, बहुत लोगों के पास ये मैसेज जा रहा है। लेकिन मेन प्रॉब्लम होती है जो लोग यहाँ पे नए होते हैं उनको ये चीज़ें नहीं पता होती। जो लोग रहते हैं यहाँ पे उनको तो पता होती है, लेकिन नए आने वालों के साथ ही ये प्रॉब्लम हो जाती है। बहुत लोग लिंक पे क्लिक कर देते हैं, अपना मोबाइल नंबर दे देते हैं, लेकिन आपको पता आपका मोबाइल नंबर जो है वो आपके बैंक अकाउंट से, आपके आपने कुछ लोन्स लिए हैं या सारी चीज़ों से कनेक्टेड होती है, आपके emirates id से, बैंक लोन से, बैंक अकाउंट से। तो अगर आप इस लिंक में अगर क्लिक कर देते हैं, अपना फ़ोन नंबर दे देते हैं, तो दूसरे दिन ही आपको अपना बैंक अकाउंट पूरा खाली मिलता है। ठीक है, बिल्कुल भी इस लिंक पे या ऐसे कोई भी मैसेजेस आते हैं यहाँ पे, जो लकी ड्रॉ वाले जो रिलायबल हैं वो लोग ऐसा मैसेज आपको मैसेंजर में या व्हाट्सएप के थ्रू कभी भी नहीं भेजेंगे, कभी भी नहीं। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, बिल्कुल भी ऐसे लिंक्स में आपको क्लिक नहीं करना, अपना फ़ोन नंबर यहाँ पे भी नहीं देना है। तो गाइज़ ये जो होता है ना, बहुत लोग इसमें अपना फ़ोन नंबर रजिस्टर भी कर लेते हैं और दूसरे दिन देखते हैं, वो तो यहाँ की पुलिस इतनी अच्छी है कि वो लोग बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं और पैसा उनको वापस मिल जाता है। लेकिन क्यों आप अपने आप को मुसीबत में डालें, है ना। तो बिल्कुल भी ऐसे लिंक्स में क्लिक मत कीजिए और फ़ोन नंबर्स अपने मत दीजिए। तो गाइज I hope ये वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल रही होगी। और भी कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.